हम सबकी लाइफ में एक प्रॉब्लम बहुत जादा कॉमन है दूसरों को मार्फ ना करना लेकिन हम यह नहीं जानते कि यह जिन्दगी का जो सफर है न यह बहुत चोटा है और आज की कहानी भी मैं आपके सब यही शेयर करने आई हूँ जिसका नाम है जीवन का सफर जीवन का माक ना करना उनसे जगड़ा करना इन्हीं बातों को लेकर उल्जेगी रहते हैं और अपने काम से भटक जाते हैं लेकिन अगर मैं आपको कोई कहानी सुनाओना तो हो सकता है उसे सुनने के बाद आपकी सोच भी बदल जाए एक बार एक बजूर्ग महिला इनके पास कुछ समान था बी बस में चड़ी उनके पीछे-पीछे एक यंग महिला भी उनके पीछे चड़ी उसके हाथ में कुछ बैक से उस महिला को धका मारते हुए आगे किया और उनके सीट के उबर फ्रैट गे अब बजूर्ग महिला ने उसकी किसी भी बात का कोई रिपलाई नहीं किय उससे कोई भी जगड़ा नहीं किया, कुछ लिए नहीं कहा उसे अब उस लेडिस को बहुत अश्चरे हुआ उसने थोड़े देर के बाद उस बजूर्ग महिला से पूछा कि मैंने आपके साथ इतना गलत वेवार किया लेकिन आपने मुझे तब भी कुछ क्यों नहीं कहा आपको मुझे से जगड़ा करना चाहिए था कि मैंने आपको धक्का तो दिया तो आपको पता है कि उस बजूर्ग महिला ने क्या उतर दिया अब यह चोटी से बात है लेकिन बात का मौटिफ बढ़ा है यहां एक बात तो आती है यात्री सफर के लिए हम सब जानते हैं कि हम अगर सफर करते हैं कुछ जो हमारे साथ यात्रा करते वाले हैं वो बहुत कम समय के लिए हमारे साथ रहते हैं और हमने काफी बार ये भी देखा है, जाहे वो किसी भी बस में हो, चाहे ट्रेन में हो, कहीं भी भी हो, आप बस में छोटी छोटी बात को लेकर जगरा करते रहते हैं, पहले तो उन्हें समझना चाहिए, कि ये छोटा सा सफर है, हस के रिकालो, दूसरी बात, अगर हमारी ला ये लाइफ का सफर है, ना जाने कब दूखा दे जाएं और ये बात एकदम से सच भी है, कि ये लाइफ है, छोटी सी लाइफ है, हस के जीयों हो, और खुलके जीयों, तो इसलिए इसी बात को सोचो और आगे बढ़ो और खुश रहो और इसे चोट शटी कानी सुनने के लिए अगर योट्यूब पे हो तो इसे सुब्सक्राइब करता मत भूलो और अगर इंस्टाग्राम पर हो तो इसे पॉलो करता मत भूलो